How to secure Instagram account in 2021. So 2021 में स्टेप एंड प्रोसेस को किस तरीके से अप्लाई करना है और अपने Instagram के अकाउंट को किस तरीके से सिक्योर रखना है इन 2021। यह जो टॉपिक है स्पेशली एंड ओनली फॉर मैं बिगिनर्स के लिए कवर कर रहा हूँ जो फर्स्ट टाइम 2021 में Instagram अकाउंट का यूज़ कर रहे हैं, because at the time of the beginning यहाँ पर बिल्कुल भी अवेयरनेस नहीं होता है कि किस तरीके से अपने Instagram अकाउंट को यूज़ करना है और स्पेशली इसमें आपको सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का किस तरीके से ध्यान रखना है। और प्रॉब्लम मोस्टली बिगिनर्स के साथ ही होता है जो first time social media platform का यूज़ करते हैं अपने लाइफ में। तो यहाँ पर मैं आपको तीन से चार ऐसे कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, कुछ ऐसे ऑप्शंस बताऊंगा, फीचर्स जो एक तरीके से सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए आपके यूज़फुल हो सकता है Instagram एप्लीकेशन यूज़ करते वक्त। तो जो फर्स्ट Instagram का सिक्योरिटी सेटिंग्स है वो है अनसेंड फीचर। ये बेसिकली एक तरीके से मैसेज है, जब भी आप किसी के साथ चैट करते हैं Instagram पर और आपके मुँह यानी कि आपके मुंह से कभी कुछ ऐसा वर्ड निकल जाता है चैट करते वक्त और जो आप चैट में लिख देते हैं जो आपको सेंड करने के बाद पता चलता है कि यार ये तो रॉन्ग सेंड कर दिया, तो ऐसे में आप इंस्टेंटली अपने उस चैट को डिलीट कर सकते हैं दोनों साइड से, यानी कि आप अपने चैट सेक्शन से उस चैट को रिमूव कर सकते हैं और वो जो चैट वर्ड है वो आपके चैट के सेक्शन के साथ साथ जिसके साथ आप चैट कर रहे हैं उसके चैट सेक्शन से भी वो डिलीट हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको एक लाइव एग्जांपल बता दूँ। Let's example मैं जाता हूँ अपने Instagram अकाउंट पे और इस वाले Instagram इस वाले Instagram अकाउंट से मैं इस वाले Instagram अकाउंट पर मैसेज करूँगा। तो लेट्स से मैं जाता हूँ यहाँ पर, ये वाला ये अकाउंट है। अब यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ मैसेज। Let's example अगर मैं सेंड करता हूँ हाय हेलो, तो यहाँ पर मैसेज आ गया है एज you can see. अब यहाँ पर जैसे मैं इस पर टैप करूँ, let's example मैं इसकी जगह हाई हेलो के बदले मैंने यहाँ पर कुछ ऐसा रॉन्ग वर्ड लिख दिया, आर you mad, ये आपने सेंड कर लिया लेकिन इस बंदे ने देखा नहीं कि आपने इसको ये लिख के भेजा है, तो तुरंत के तुरंत आप इस चैट को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। सिंपल आपको इस चैट पे इस तरीके से टैप करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको एक अनसेंड का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे आप इस पर टैप करेंगे अनसेंड पे, यहाँ से वो मैसेज डिलीट हो जाएगा। तो लेट्स मैं टैप करता हूँ and as you can see जो मैसेज है वो यहाँ से भी हट गया है, यहाँ से भी डिलीट हो गया है। Let's example यहाँ पर मैं एक और लिखता हूँ बुलशिट, ओके, अब ये यहाँ पर भी आ गया। अब मुझे इस मैसेज को डिलीट करना है और मैं चाहता हूँ कि दोनों तरह से डिलीट हो जाए। सिंपल सा मैं अनसेंड पे टैप कर दूंगा और यहाँ पर ये जो वर्ड है ये दोनों चैट लिस्ट से ऑटोमेटिकली हट जाएगा। तो अब ये तो सिर्फ एक पॉजिटिव रीज़न था, ऐसा और भी कई रीज़न है जो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और आप नहीं चाहते कि जो चैट है उसके अकाउंट से भी डिलीट हो जाए, यानी कि आप चाहते हैं कि उसके अकाउंट से भी डिलीट हो जाए, तो आप इस अनसेंड वाले ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं, जो बेसिकली आपके Instagram अकाउंट को सिक्योर रखने में हेल्प करता है। साथ ही साथ ये कहीं ना कहीं सिक्योरिटी सेटिंग्स ही है, ऑब्वियसली ये सिक्योरिटी सेटिंग्स है जो आपको एक तरीके से काम आ सकती है डिफिकल्ट सिचुएशन में। That's is all about. और कहीं ना कहीं कुछ फंसने के हिसाब से भी से भी दूर आपको रख सकता है ये वाला option. So it's very useful that you should try it in your Instagram account to secure out. So जो Instagram का सेकेंड सिक्योरिटी सेटिंग है वो है block and unblock feature to secure account. ये भी फीचर एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, आई मीन बहुत ही ज़्यादा यूज़ में भी आता है। Let's example, यहाँ पर आपके Instagram अकाउंट में आपको कोई फॉलोवर का मैसेज आ जाता है, यानी कि कोई भी आपको फॉलो करता है और बाय मिस्टेकली आपके हाथ से उसके उसके रिक्वेस्ट को आप एक्सेप्ट भी कर लेते हैं, बट जैसे अब वो आपके फॉलोइंग लिस्ट में चली जाता है, फिर उसके बाद वो आपके पोस्ट पर कुछ नेगेटिव कमेंट करता है, कुछ स्पैमिंग करता है, रॉन्ग एक्टिविटी करता है, तो ऐसे में आप उस टाइप के पर्सन को ब्लॉक कर सकते हैं अपने Instagram अकाउंट को सिक्योर रखने के लिए। तो ऐसे में उस टाइप के पर्सन को ब्लॉक करने के लिए सिंपल सा आपको अपने फॉलोइंग लिस्ट में जाना है और जिसे भी आपको ब्लॉक करना है, जो भी आपके फॉलोइंग लिस्ट में ऐड है, तो उसे बस आपको सिंपल सा ब्लॉक कर देना है। उसके प्रोफाइल सेक्शन पे जाना है एंड then उसके बाद यहाँ पर आपको टॉप राइट साइड में थ्री डॉट आइकन दिखेगा, यहाँ पर आपको एक सेकंड नंबर पर ब्लॉक का ऑप्शन दिख जाएगा। बस आपको इस पर टैप कर देना है और उसके बाद ब्लॉक वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। तो ये जो पर्सन है ये आपके फॉलोइंग लिस्ट से हट जाएगा और ये आपके Instagram अकाउंट से ब्लॉक भी हो जाएगा। अब उसका प्रोफाइल अगर आप सर्च भी करेंगे Instagram पर तो वो आपको बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। बट let's example, अगर आपको फिर से यहाँ पर उस पर्सन को अनब्लॉक करने की ज़रूरत पड़े तो आप उसे ईजिली अनब्लॉक भी कर सकते हैं। इसके लिए बस आपको फिर से जाना होगा अपने Instagram के सेटिंग्स ऑप्शन में एंड then उसके बाद यहाँ पर आपको ईजिली प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिल जाएगा। प्राइवेसी के ऑप्शन में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ब्लॉक अकाउंट का। इसमें आपको वो सारे यूज़र्स दिखेंगे जिसे आपने ब्लॉक किया है अपने Instagram अकाउंट पर। अनब्लॉक करने के लिए सिंपल आपको इस पर टैप कर देना है और उसके अकाउंट को अनब्लॉक कर देना है। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल फीचर है, स्पेशली आपके Instagram अकाउंट को सिक्योर रखने के लिए। ये सिक्योरिटी सेटिंग्स है जो आपको हमेशा अप्लाई करना है। अगर आपके आपके अकाउंट के साथ में कोई भी रॉन्ग एक्टिविटी कर रहा है कोई अदर Instagram अकाउंट, तो उसके Instagram अकाउंट को आप ब्लॉक कर सकते हैं, जिससे कि उसे आपका प्रोफाइल नहीं दिखेगा और ना ही आपको उसका प्रोफाइल दिखेगा, which is very useful.
सो, Instagram का जो थर्ड सिक्योरिटी सेटिंग है जो आपके Instagram अकाउंट में अप्लाई करना ज़रूरी है सिक्योर रखने के लिए, वो है अकाउंट प्राइवेट का ऑप्शन। मोस्टली केसेस में यहाँ पर अगर आप अपने Instagram अकाउंट को लेकर एकदम सीरियस हैं और आप नहीं चाहते कि कोई भी अननोन यूज़र आपके Instagram अकाउंट पर आके आपकी डिटेल्स को देखे, आपके अबाउट सेक्शंस को देखे, आपके फॉलोअर्स को देखे, साथ ही साथ आपके पोस्ट को देखे, तो ऐसे में आप नहीं चाहते कि कोई भी यूज़र आपके अकाउंट पर आके ये सारे एक्टिविटी करे, तो ऐसे में आप अपने अकाउंट को पूरी तरीके से प्राइवेट रख सकते हैं, जिससे कि कोई भी अननोन यूज़र अगर आपके Instagram अकाउंट पर विजिट करेगा तो वो आपकी डिटेल्स को बिल्कुल भी चेक नहीं कर पाएगा। अब यहाँ पर अपने Instagram अकाउंट को कम्प्लीटली प्राइवेट किस तरीके से रखना है अपने Instagram अकाउंट को सिक्योर रखने के लिए, तो इसके लिए आपको डायरेक्टली जाना है फिर से Instagram के सेटिंग्स में। Then इसके बाद यहाँ पर आपको एक प्राइवेसी का ऑप्शन दिखेगा। Then यहाँ पर आपको ये डिफ़ॉल्ट बेसिस पे जो प्राइवेट प्राइवेट अकाउंट है ये डिफ़ॉल्ट बेसिस पे ऑफ होगा, बस आपको इसे सिंपली ऑन कर देना है यहाँ पर टैप करके। जैसे आप टैप करेंगे यहाँ पर आपको स्विच टू प्राइवेट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको टैप कर देना। Then उसके बाद ये जो प्राइवेट वाला अकाउंट है ये आपके Instagram अकाउंट पर एक्टिवेट हो जाएगा। अब इससे बेनिफिट ये होगा कि कोई भी अननोन यूज़र जब भी आपके Instagram अकाउंट पर विजिट करेगा जो आपके फॉलोइंग लिस्ट में ऐड नहीं है तो उसे आपके अकाउंट का कोई भी डिटेल दिखेगा नहीं, सिर्फ दिखेगा आपका फॉलोअर्स का काउंट और आपका प्रोफाइल फ़ोटो, बट किसी भी आपके पोस्ट को वो देख नहीं पाएगा, ना ही आपके फॉलोइंग के लिस्ट को देख पाएगा, सिर्फ काउंट को देख पाएगा और आपके फोटोज़ को देख पाएगा। That's is all about. तो ये एक तरीके से सबसे ज़्यादा यूज़ में आने वाला सिक्योरिटी फीचर है Instagram का, जो आपको 100% अप्लाई करना ही है अगर आप अपने Instagram अकाउंट को लेकर 100% सिक्योर है तो। सो Instagram का last and final security settings है वो है अपने Instagram के कमेंट्स को हाइड करना, साथ ही साथ अपने पोस्ट को भी हाइड रखना। अब यहाँ पर एक और Instagram का सिक्योरिटी सेटिंग्स जो आप अप्लाई कर सकते हैं अपने इस Instagram अकाउंट को सिक्योर रखने के लिए। अब मोस्टली केसेस में ऐसा होता है कि जो भी हमारे फॉलोअर्स होते हैं उनमें से कोई ऐसा फॉलोअर्स ऐसा होता है जो हमारे पोस्ट पर आके नेगेटिव कमेंट्स करता है, या तो कोई भी फॉलोअर्स या तो कोई भी अननोन यूज़र आपके पोस्ट पर आके कमेंट करता है, तो ऐसे में अगर वो कमेंट नेगेटिव होता है और आप उस सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव कमेंट को अपने कमेंट सेक्शन से रिमूव करना चाहते हैं, तो ऐसे में आप Instagram की तरफ से एक फ़ीचर मिलता है जिससे कि आप वो अप्लाई करेंगे तो आपके कमेंट सेक्शन से जितने भी सारे नेगेटिव कमेंट्स हैं आपके पोस्ट पर, वो पूरा का पूरा Instagram ऑटोमेटिकली हटा देगा।
लेकिन ये फीचर को आपको इनेबल करना होगा। इनेबल करने के लिए आपको फिर से जाना है Instagram के सेटिंग्स में एंड यहाँ पर आपको इंट्रैक्शन में फर्स्ट नंबर पर कमेंट का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर टैप करना है एंड डिफ़ॉल्ट बेसिस पे ये वाला जो ऑप्शन है ये ऑफ होगा, इसे बस आपको ऑन कर देना है। जैसे आप इसको ऑन करेंगे देन यहाँ पर आपको क्लियरली मेंशन किया गया automatically hide comments that may be offensive from your post, stories, reels and live videos. तो यहाँ पर जितने भी सारे ऑप्शंस हैं उसमें अगर कोई भी पोस्ट नेगेटिव होगा तो उसे Instagram का जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो फीचर है Instagram का वो ऑटोमेटिकली उसे डिटेक्ट कर लेगा और उसे आपके कमेंट सेक्शन से रिमूव कर देगा। सिर्फ आपके कमेंट सेक्शन में पॉजिटिव कमेंट्स हो गया, अगर कोई अब्यूसिंग वर्ड यूज़ कर रहा है, रॉन्ग वर्ड यूज़ कर रहा है, तो वो सारे वर्ड्स आपके कमेंट सेक्शन से हट जाएंगे, जो 100% यूज़फुल है आपके लिए, आपके Instagram अकाउंट को सिक्योर रखने के लिए। तो ये जो भी मैंने आपको सिक्योरिटी सेटिंग्स बताया Instagram का अकाउंट में, वो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। और अगर आप अपने Instagram अकाउंट को 100% सिक्योर रखना चाहते हैं और रॉन्ग पीपल से आपको दूर रखना है तो यह सारा का सारा सिक्योरिटी सेटिंग आपको अपने Instagram अकाउंट में अप्लाई करना है। बट फिर भी अगर आपको कुछ भी डाउट होता है, कुछ भी क्वेरीज आती है, तो आप डायरेक्टली आप मेरे social media platform Instagram, Facebook या ट्विटर पर आप मुझे डीएम कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ पर आकर आप डायरेक्टली मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। So this will help you in 2021.